मैं जा रहा हूं अभी बड़ाबा पाने के लिए अभी मैं हूं फोंडा तुस्क हाइवे पे हूं मैं आईवे जो है तो सीधा कनेक्टिंग तुफर मागुडी है तो वहां पे हूं मैं अभी तुलाल और मैं आज खाने जाने वादा हूं वहां पे जाके ब्लोग करूंगा दिखाऊंगा कहता स्टॉल है उसका तुटा स्टिट्स लेकिन और करूंगा साथ में आपको भी दिखाऊंगा और बनाऊंगा कैसे टेस्ट करता है वड़ापाव वह यहां का गोवागा तो बिना के इसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड लेट्स तो करीबन अभी साड़े पाच बचके आइंग साड़े पाच क्रॉस वाया भी 545 अगरा हो गया होगा एंड थिस इस इस राइट ताम तो गो एंड है वड़ापाव इस टेस्ट इली नाइस बहुत सरे चीज़े डालता है हो एंड रहां थार्ट नो थार्ट आम मैंने जब खाया था वुषायज 25 रूपीज का दा हो 20 ए 25 आ डोंट रिमेंबर चाहल 40 भी हो सकता है एंड रहां इस रिखेटली बट यह, एल्स गो यहांगे एता है यह भी आशाओ यह पीन आशाओ यह प्रॉप्स अश्वार यह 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 वल यह झाल झाल यह जो पांट किल आया है एंड वहाँ से एक किलो मेटर देट किलो मेटर जहां से स्क्राइब भाणसे नीड़ किलो मेटर में आ गया हो और इंड वह जो वीव स्टिकश्र आया है कहने ड़ी द्लड वीव पहाड पुरे पहाड पहाड है तो इस वीव को एंजोई करते हुए मैं वड़ापा खाने वाला हूं आपको भी दिखाने वाला वड़ापा में क्या क्या दियते हैं तो I'll keep this on my scooty ठीक है और पिर नहीं का पांग को आपको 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 पाने टो प्लास्टिक को बाहर नहीं फिखना है तो इस प्रकार का दिखरा है वड़ापा उसमें वड़ाप तो है शेव है डनिया है पोमगरेनेट है कैबेज है काजू की तुकड़े है सॉस है और चटनी है और निम्बू भी चड़का है तो यह मझे पड़ा 30 रुपए का and let's just take it against the sun so that it looks interesting okay and let me eat now I'll taste it and I'll tell you how is the taste तो अब भी में वड़ापा खा रहा हूं कि वड़ा तो नॉर्मल है लेकिन क्यूंकि से और यह सब डाला है धनिया काजू कैबेज निम्बू काजू के टुकडे पॉमग्रेने इसलिए वह बहुत ही टेस्ट अच्छे आ रही है और for 30 रुपीस I think it's worth but not worth more than once जिंजर भी डाला है वड़ा के सबदी में तो आइका I quite like it I like it I like it Kanda और मिर्ची भी देते इसमें साथ में तो मैंने वह नहीं लिया है क्योंकि Kanda इतना पसंद नहीं है मझे बहुत ज्यादा होता है और मिर्ची बहुत तीखी है और इन जिनों में समर है इसलिए I don't like to eat so yeah it tastes good and I'll eat it fully झाल झाल